हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम, कैसे हैं आप सब? मैं हूँ उषा सैनी। और अगर दोस्तों आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें, कमेंट करें और दूसरों को शेयर भी करें। और आज मैं आपको मास्क बताऊँगी दोस्तों, जो ऊन से मैंने बनाए हुए हैं। और जैसे आजकल बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है, जहाँ ज़्यादा ठंडा एरिया होता है, इलाका होता है जहाँ का, वहाँ तो ये बहुत सही रहते हैं। और ये बहुत ही आसानी से बनाए जाते हैं और मैंने इनमें इलास्टिक ही डाली है, ये देखिए। और आज मैं बताती हूँ कैसे ये मैंने फंदे डाले हैं इसमें और कैसे बनाए हैं, ये देखिए। ये मैंने पंद्रह फंदे से शुरू किया है। ये जो आप लाइनें देख रहे हैं, तीन लाइनें उल्टी, एक, दो, तीन, ये मैंने छह सिलाई इसमें बनाई है। छह सिलाई में ये बन जाएगी और फिर उसके बाद पंद्रह से मैंने इसमें बीस फंदे किए, पाँच फंदे फिर बढ़ाए, बीस हो गए। फिर उसके बाद दो सिलाई बनाने के बाद मैंने पाँच फिर बढ़ाए, पच्चीस हो गए। पच्चीस के बाद मैंने फिर दो सिलाई बढ़ा करी, फिर पाँच बढ़ाए, तीस फंदे हो गए। और फिर उसके बाद मैंने पाँच पाँच करके ऐसे ही इसमें पैंतालीस फंदे किए यहाँ तक। पैंतालीस फंदे करने के बाद मैंने ये डिजाइन डाला। ये डिजाइन आप किसी भी स्वेटर में डाल सकते हैं, लेडीज, जेंट्स, मफलर वगैरह में किसी में भी डाल सकते हैं। बहुत आसान तरीका है इस डिजाइन बनाने का। पांच फंदे का ये डिजाइन है। अगर ये आपको पसंद आता है तो मैं अगली आने वाली वीडियो में किसी में लेकर आऊंगी। आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। अगर आपको ये डिजाइन पसंद आता है तो मैं ज़रूर इसकी वीडियो शेयर कर दूंगी। और बहुत आसान तरीका है इसका बनाने का और ये बहुत ही जल्दी बन जाता है स्वेटर, ये मास्क। और इसमें दोस्तों जैसे हम यहाँ घट फंदे बढ़ाते हैं उसी तरीके से हमें ये यहाँ पर घटाने होते हैं। जैसे हम पांच पांच फंदे करके बढ़ाएंगे तो पांच पांच फंदे करके ही हमें यहाँ कम करने होते हैं और फिर इधर हमें ऐसे ही उल्टी लाइन करनी होती है। और स्वेटर जो ऊन होती है ऊन से भी आप ये लगा सकते हैं। जो आप ये देख रहे हैं इलास्टिक, मैंने ये इलास्टिक ही लगाई है क्योंकि ये हमारे जैसे हम लगाते हैं तो बिल्कुल सेट हो जाती है, जैसे हम कपड़े के मास्क लगाते हैं। और दोनों तरह से आप लगा सकते हैं। मैंने ये इसमें इलास्टिक ही लगाई है। और एक मास्क मैंने ये बनाया है, ये इस पचास फंदों का है, ये पैंतालीस फंदों का है, ये पचास का है। ये थोड़ा सा नीचे गले तक भी कवर हो जाता है ज़्यादा ठंड में। और ये भी मैंने बेबी वूल से ही बनाया है और इसमें मैंने ये वाला डिजाइन डाला है। ये डिजाइन भी हम स्वेटर में भी डाल सकते हैं, जो फुल फुल बाजू की स्वेटर हो, हाफ बाजू की स्वेटर हो, मफलर हो। और ये भी मैं किसी दिन आने वाली वीडियो में बताऊंगी कैसे ये देखिए कि कैसे ये फली इतनी क्लियर दिख रही है, ये कैसे बनाई जाती है। क्योंकि ये पहली सिलाई में जो सीधी जो सीधी सिलाई होती है उसमें हम ये फंदा ऐसे ही उतार लेते हैं बिना बला, और अगली सिलाई में हम इसको बनाना होता है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये काफी अच्छी निखर के आता है ये डिजाइन और बहुत ही सुंदर लगता है ये मास्क में। तो आप कोई भी डिजाइन डाल सकते हैं। इसमें भी मैंने पंद्रह पंद्रह फंदे से ये शुरू किया है, पंद्रह से के बाद फिर मैंने इसमें तीस किए हैं, फिर पैंतालीस और फिर पांच फंदे फिर आगे और एक्स्ट्रा बढ़ाए हैं। तो ये पचास फंदे का है, थोड़ा बड़ा है, पूरा फेस कवर हो जाता है इसमें गले तक, और इसमें पैंतालीस फंदे का। और इसकी लेंथ मैं बता देती हूँ कितनी रखनी होती है। ये देखिए, ये नौ इंच की लेंथ मैंने इसमें रखी है, नौ इंच की लेंथ। तीन इंच तक हमें इसमें पूरे फंदे बढ़ा लेने चाहिए। तीन तीन इंच तक हम यहाँ फंदे बढ़ा लेंगे। फिर उसके बाद सात इंच तक हमें इसको फंदे बढ़ाने के बाद बनाना है। जो जितने फंदे हमें पूरे करने हैं, पैंतालीस का बनाना है, पचास का बनाना है, चालीस का। पैंतालीस फंदे का मास्क बिल्कुल सही बैठता है अगर आपकी बेबी वूल है बारीक दस नंबर की सिलाई से। और फिर उसी हिसाब से हमें आगे तीन इंच बनाना होता है। ये देखिए तीन इंच, तीन तीन इंच हमें में फंदे बढ़ाने हैं और बीच में बनाने के बाद टोटल हमारा ये नौ इंच का मास्क है। और दोस्तों इससे मेरी वीडियो में जो मैंने पहले भी वीडियो डाली है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो मैं उसी तरह की वीडियो लेकर आऊंगी। और कैसी लगी मेरी मास्क वाली वीडियो आप मुझे ज़रूर बताना, और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।